इस वक्त की बड़ी खबर बता दें, बेंजामिन नेतन्याहू की जीत के बाद गाजा के लड़ाकों ने इजराइल पर रॉकेट दाग दिए, जिसका दावा इजराइल की सेना ने किया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, बेंजामिन नेतन्याहू जो कि फिर से जीत गए हैं, उनकी पार्टी ने बहुमत हासिल किया है और ऐसे में उनकी जीत के बाद इजराइल पर रॉकेट दागे गए हैं। इजराइल की सेना की तरफ से ये दावा किया गया है। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, जो रॉकेट वहां पर दागे गए हैं उसकी तस्वीरें भी सामने आई हैं।
कुर्द लड़ाकों के पीछे पड़ा तुर्की एक बार फिर उत्तरी इराक में घुस गया और उसके लड़ाकू विमानों ने वहां बम बरसाए। इराक इस बात से तुर्की से नाराज है क्योंकि उसका कहना है कि तुर्की के हमलों में आम लोग मारे जा रहे हैं, लेकिन तुर्की ने उसकी एक नहीं सुनी और एक बार फिर बेधड़क होकर उत्तरी इराक में एयर स्ट्राइक कर डाली। पिछले कुछ महीनों से तुर्की के लड़ाकू विमान इस तरह इराक में घुस जाते हैं मानो अपने देश के किसी हिस्से में जा रहे हों। वो वहां जाते हैं, बम गिराते हैं, धमाके करते हैं और लौट आते हैं। यही नहीं, तुर्की की सरकार ने अपने इस कारनामे के वीडियो भी जारी किए और खुद बताया कि एयर स्ट्राइक कब और कैसे हुई। पिछले दो हफ्ते से तो तुर्की की एयर स्ट्राइक की संख्या कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है और ये सब इसलिए क्योंकि तुर्की कुर्द लड़ाकों के पीछे हाथ धोकर पड़ा है और उन्हें उस हर हिस्से से खत्म करना चाहता है जहां उनका ठिकाना है। खबर है कि तुर्की ने इस बार उत्तरी इराक के कानीमासी इलाके में।